तो दोस्तों मैंने WhatsApp से related एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि WhatsApp के जो भी unknown contact number आपको देखने को मिलते हैं उसको आप WhatsApp में कैसे delete कर सकते हैं और बहुत से यूजर को यहां पर delete का option भी देखने को नहीं मिल रहा था तो यह दोनों अगर आपको problem देखने को मिल रहे तो आज का यह वीडियो आपके लिए काफी important है क्योंकि यह दोनों problem का solution मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ और साथ में मैं बताने वाला WhatsApp का contact number आप कैसे delete कर सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि WhatsApp का जो भी contact होता है उसको कैसे delete कर सकते है और इसके लिए आपको क्या process complete turn up वो में आपको इस वीडियो में पूरा clear करने वाला हूँ तो यहां पर सबसे पहले बात करते हैं कि आपके mobile में Google डाइलर अगर देखने को मिलता है और Google डाइलर में अगर आप यहां पर कोई भी contact को delete करते हैं तो WhatsApp में फिर भी वो contact आपको देखने को मिलेगा क्योंकि WhatsApp का जो number होता है वो automatic synchronize हो जाता है इसलिए आपको WhatsApp में जाके उस contact को delete करना पड़ता है और delete करने के लिए क्या process complete क clear करूंगा तो सबसे पहले आप यहाँ पर WhatsApp को open कर लें WhatsApp को open करने बाभ इस परकार का interface मिलेगा तो यहाँ पर नीचे में मैसेज वाला option मिल जाएगा इस मैसेज वाले option पे click करना है जैसे आप यहाँ पर message वाले option पे click करते हैं तो जितने भी contact है वो आपको यहाँ पर देखन तो ये contact है Isको मुझे यहाँ पर delete करना है तो चलिए मैं इसको यहाँ पर select कर लेता हूँ जैसे मैं यहाँ पर select करूँगा तो देख सकते इस contact बताया जा रहा है कि यह जो number है अब बिजनेस account के लिए use किया जा रहा है तो ये एक personal number नहीं है, एक business account के लिए use किया जा रहा है, तो इस परकार आप यहाँ पर पता लगा सकते हैं कोई कौन सा content business के लिए है, कौन private के लिए है उपर में जो three dot मिल रहा है, इस three dot पर जैसे आप यहाँ पर click करते हैं तो कहीं पर delete का option आपको नहीं मिलेगा उसके लाब अगर आप यहाँ पर more पर भी जाते हैं, तो वहाँ पर भी आपको delete का option कहीं पर भी देखने को नहीं मिलता है तो इस content को delete करने लिए क्या करना है, कि आपको जो यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले तो आपको यहाँ पर जो net है उसको on करके रखना है अगर आप यहाँ पर net को off करते तो उसके बाद क्या problem मिलेगी वो भी मैं आपको clear करूँगा तो यहाँ पर आपको जो profile है, इस profile पर click करना है, profile पर click करने बाद नीचे में आप देख सकते हैं कहीं पर भी आपको delete का option नहीं मिलेगा जैसे आप यहाँ पर edit वाले option पर tap करते हैं, तो यहाँ पर एक option यहाँ पर open हो जाएगा और यहाँ पर अगर search करते तो कहीं पर भी delete का option नहीं मिलेगा, नीचे तक देख सकते हैं कहीं पर delete का option यहाँ पर नहीं आ रहा है तो यह account आपका delete हो जाएगा पर दोस्तों अगर आपका यहाँ पर net चालू नहीं रहेगा तो फिर भी यह WhatsApp यहाँ पर delete नहीं होगा देखें मैं आपको दिखा देता हूँ दिलेट कने बाद फिर से message में जाता हूँ तो यह number आपको यहाँ पर अभी भी देखने को मिल तो यह कभी भी आप इस process को complete करते हैं तो अपना net को चालू रखिए तभी यह process आपका complete होगा तो चलिए मैं इसको net को on कर लेता हूँ और on करने बाद अब मैं यहाँ पर message में जाता हूँ और message में जाने बाद एक बार इसको refresh कर लेता हूँ तो three dot में जाके आप इसको refresh जै तो यह delete नहीं होगा तो देख सकते हैं अभी अभी यह option नहीं देखने को मिल रहा है चलिए मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ को भी एक content को यहाँ पर choose कर लेता हूँ तो इस content को मैं यहाँ पर ले लेता हूँ इस पर click करूँगा उसके बाद उपर में profile वाले option पर click और यह process complete करने के बाद अब मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ तो देखे यहाँ पर जो यह number मैंने delete किया है वो आपको कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगा तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो comment करके जरूब बताईएगा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को subscribe कर दीजेगा like कर दीजेगा और share कर दीजेगा